नमस्कार दोस्तों घरेली उनुसके में एक बार फिर आपका चैनल आपका स्वागत है दोस्तों गर्मी आने वाली है और आपको गर्मी में होने वाली जुरियों से परेशानी बहुत जल्द ही आपके सामने आने वाली है इसलिए हम आज के अंक में इसका इलाज लेकर आए हैं कि आपको इन से कैसे दूर रहना है और इसका इलाज कैसे कर सकते हैं तो दोस्तों चलिए बात करते हैं गर्मी में तेज धूप ना सिर्फ तवच्चा की नमी चुरा लेती है बलकि इसे चेहरे पर जुरियों के समस्या भी बढ़ जाती है इसलिए मेलाओं को घर से बाहर निकलने से पहले अच्छी क्वालिटी का संस्क्रीम इस्तिमाल करने की सलह दी जाती है जुरियों से तवचा में सिकुड़न पढ़ जाती है तथा आँखों के नीचे काले गेरे बनने के समस्या भी हो जाती है जिससे आपकी खुबसूरती प्रभावित होती है ऐसे में आपको जरूर्थ है अतरिक्त देह बाल की जानिए हमारे साथ कुछ ऐसे सफल उप्चारों के बारे में जो आसान होने के साथ साथ असरदा असरकारी भी हैं खटे फल जैसे संत्रे निम्बू और अंगूर जैसे फलों का सेवन अधिक से अधिक मातरा में करें क्योंकि इन में वाइटामिन C अधिक मातरा में होता है दिन में कम से कम 12-13 गिलास पानी पीएं जूरियों के समस्या से बचने के लिए अंडे का सफेद भाग आपके लिए बहुत फायदे मन्द हो सकता है अंडे के सफेद भाग को एक बाउल में निकाल कर अच्छे से फैंट लें और चेहरे पर पैक के तरह लगाएं सूखने पर चेहरा धोलें गर्मी के दोरान कम से कम मेक अप करना चाहिए और ध्यान रखना चाहिए कि मेक अप ऐसा हो जिसमें चिपचिपाहट ना हो यानि आप वाटर प्रूफ मेक अप का भी इस्तिमाल कर सकते हैं गर्मी के मुसमें चेहरे पर निखार लाने के लिए दिन में कई बार चेहरे पर ठंडे पानी से चिड़काव करें इससे चेहरा तरो ताजा रहेगा चेहरों को जुरियों से बचाने के लिए गर्मी के दिनों में चंदन का पैक लगाना चाहिए इससे चेहरे को ठंडक भी मिलेगी गुलाब जल को बरफ में जमा कर उन आई क्यूप्स को जुरियों पर मलना चाहिए इससे जुरियां दूर करने में मदद मिलेगी खीरे के चोटे चोटे टुकडे को पीस कर उसे आँखों के आसपास और जुरियों पर मलना चाहिए वाइटमिन E का कैपसुल जुरियों को दूर करने में फायदे मन्द होता है तीन विटामिन E कैपसुल का आयल एक बाउल में डालें उसमें दो चमच दही आदा चमच छहएद और आदा चमच निम्बू का रस मिलाएं अच्छे से फैट कर इस पैक को चहरे पर लगाएं दस मिनट चोड़ दें फिर चहरे की हलकी मसाज करते हुए पानी से साफ करें तो दोस्तों यह थे कुछ नुस्खे जिससे आप जुरियों को दूर कर सकते हैं और इन गर्मियों में आप अपने जुरियों से बचाव कर सकते हैं तो ऐसे और कई तोट के लिए नुस्खे लेकर आता रहूँगा तब तक के लिए मेरे चैनल को like, share और subscribe करना न भूले ताकि मैं next अगले अंक में आपको कुछ और नया और आपकी सेहत और आपकी beauty के लिए कुछ नया कर सकूँ दोस्तों आज के लिए इतना ही धन्यवाद